हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग वही सब अच्छे ही होंगे और आज के व्लोग पे मैं आप लोगों के साथ जो चीज़ शेयर करूगी वो ये है कि मेरे माई के से मेरा सिंदारा आ गया है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूगी कि उसमें क्या क्या आया है रेइपाekk respect के बॉल से कि जब बेर बिनाप्याज के करोड़ीय माइक का बुल का बायाज को यह बनाी बिनाप्याज के साबजी बनानी है रही सोचते हैं जब से मेरी सादिय हुई है यह बहुत कम ही खाते हैं सब्जियों में जाद तर हम लोग डालते ही नहीं है क्योंकि ठाकोड़ी है तो भूंग लगता है इसलिए बहुत कम डालते है तो इसलिए मैंने शोचा कि आप लोगों के साथ भी मैं शेयर करूं कि बिना प्याज के वाके में बहुत टेस्टी जो सब्जी होती है बन जाती है यह एक भ्रम है हमारा कि प्याज नहीं डलेगा तो ग्रेवी कैसे अच्छी बनेगी या ग्रेवी में टेस्ट कैसे आएगा तो वो सब पोसिबल है वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ तो आईए बने रहे हैं मेरे व्लोग में और देखते रहे हैं मेरा व्लोग और यह एक कड़ाई और उसमें डाला है थोड़ा सा ओईल आपको इसा भी ले सकते हो मैं यहां पे हम तो सर्सों का तेली यूज करते हैं तो मैंने वही डाला है और टमाटर मैंने पहले से ही कट करके रख लिए थे हम डालेंगे उसमें हलका सा जब तेल गरम हो जाएगा थोड और टमाटर को फिर अच्छे से थोड़ा से चलाना है महीं इसको चलाने के बात मैंने थोड़े से काजु लिये थे और वो काजु पहले पानी चेशी से तो के रख दिये थे अब मैं वह भी इसमें ही निक्स कर दूंगी वो भी मैंने सी में डाल दिया है और अब फिर से इसको चलाएंगे हलका सा उसके बाद इसमें जो मसाले होते हैं वो थोड़े थोड़े ही डालेंगे ज्यादा रही डालना है हलका सा नमक, हलकी सी हल्दी, मिर्च जो भी आप मसाला यूज करते हैं अपनी सबजी में बस वही हल्दी, नमक, मिर्च वही अंपस में भी डालना है और इसकी जो ये ग्रेवी बन रही है इसको अच्छे से हमें टमाटर को टीक से पकाना है जब तक कि टमाटर पूरा सोफ्ट नहीं हो जाता है तब तक हमें उसको पकाते रहना है जब वह सोफ्ट हो जाएगा तो हमें अपनी गैस को बंद कर देंगे और वो हमारी ग्रेवी के लिए बनने के लिए तियार हो जाएगा अगर आप ऐसे ग्रेवी बनाते हैं तो फिर उसको ज्यादा पकाने की भी जड़त नहीं बढ़ती है क्योंकि टमाटर जो भी आप ग्रेवी में डालना चाहते हो वह आदा तो पक चुपा होता है यह देखिए यह विल्कुल ऐसा हो जाएगा ना जब ऐसी इसकी सिच्वेशन हो जाती है तो मैं गैस ओफ करके इसको यहां से हटा लेके और फिर इसको हटाने के बाद मैंने तो यहां पे प्लेट में करके इसको फिर ठंडा करने के लिए इसको रख दिया था क्योंकि इसको ठंडा होने में काफी time होता है लग जाता है को अगर ऐस ही रखो तो मैं प्लेट में डाल के फिर इसको पंखे में रख देती हो ठंडा करने के लिए यहां पे मैंने लिया एक कटोरी ह Comes आद्र कटन य लिया और उसमें हम लोग मसालेगे इसमें भी थोड़ा थोड़ा मसाला डाला था इसमें हम जो सब्जी दे अब सब्जेजी हम मसाला यह मैंने 2 प्लrest युज़ा यह मैंत डाली में मिर्ची है मसाले तो आप उपने कोर्डिंग ले सकते हैं कोई कीखा मिलची के अंदर नमख डाल required चोटे है होती है जब आपका ध्यान होता है ना वीडियो भी बनानी होती है और काम ही करना होता है तो ठोड़ा चार अड़े IS CO MAN अच्छे से चलाना है क्योंकि कई बार इसमें मसाले की ना गाटे जी बढ़ जाती हैं तो इसको अच्छे से आप चला लेंगे ना तो बहुत अच्छा सा उसका पेस्ट तियार हो जाएगा और ये थोड़ा समयने फिर बाग में पनीर मसाला भी इसमें एड़ कर दिया है इसको डालके आप अच्छे से चलाएंगे और ये ये ऐसे गोल बनके तियार हो गया अब वो हमारा ठंडा हो गया था टमेटो जो हमने अपने किया था तियार करके रखा था तो मैंने उसको मिक्सी में चला लिया है और मिक्सी में उसको तब तक चलाने है जब तक वो अच्छा सा पेस्ट उसका नहीं बन जाता मैंने कड़ा लिए हैं कड़ाई में टेल डाला है और तेल डालने के बाद जब तक की तेल अच्छे से गरम नहीं हो जाता तक तक आप इसमें आपना जो थे अन्यक्ति रख्यूंप देख सकते हैं कि इसलिए प्रप्रब्रम आधा और कि आप इसलिए अपर आप हग¯े कर दिया में नहीं छ τιςिजिखने कर ले कि वह गाटे बगर ऐसमें रहतो के रहें तेल गरम हो जाएगा तो आप अराम से उसको पहले गईज अगर आप ऐसे मसाला डालेंगे ना उस सच में सब्सक्राइब बहुत अच्छा टेस्ट आता है कभी ट्राय करिएगा ऐसी मसाला डालने से बहुत ही अच्छा सा जो टेस्ट होता है ना मसालो का वह आ जाते हैं और मैंने यहां पर डाला हलका सा जीरा और जीरे के बाद जैसे जीरा भूंता है तो मैं अपना यह जो मसालो बाला पेस्ट है यह मैं इसमें डाल दूँ अब इसको डालने के बाद हमें अच्छे से उसको चलाते रहना होगा क्योंकि अगर मसाले ना बहुत जल्दी जी कढ़ा जाता है यह तो सभी जानते हैं को जब टील उप पर आ जाएगा तो हम हम इसमें अपनी जो ंपनी को बनाए थी वह डाल देंगे और इसको डालने के बाद आशिस को मिकसी में से निकाल के डालेंगे और उसको डालने के बाद भाई मुझे तो पता नहीं है मैं जो पर ने की डिश बना रहे हूं यह आप विए फोटी इंदी है कि यहमें विए पनीर के पीश कर लिया था जोटे-चोटे से पीस जो है वह कट कर लिया वह से लोग बड़े-बड़े पीश करना अच्हा लगता है लेकिन क्या होता है ना जादतर अगर आफे आसा करता है तो जो पनीर होता है वो राइह नहीं पाता है तो मैंने थोड़ा सा पनीर अग्रेट कर लिया था वन ग्रेट करकी डालूंगी क्योंकि बच्चे योग क्या रहते हैं सोझा स蠁ट में लास्ट साइक गरेवी ही कि दो चमच छोटी वाली जो चमच होती है वो दो चमच डाल सकते हैं और उसको अच्छे से चला दें यह देखिए इसकी जो कंसल्टेंसी है वह ऐसी होने चाहिए और अब इसमें हम पनीर डालेंगे तो जो मैंने इंग्रेट करा हुआ पनीर रखा था पहले मैं वह तो मैंने पनीर के चोटे-चोटे पीस कर लिये थे क्योंकि बड़े पीस में तो फिर बोई प्रोग्रम होती है सब लोगों को पनीरी पनीर से यह ग्रेवी किसी को नहीं खानी होती है तो इसलिए चोटे-चोटे-चोटे पीस होते हैं तो सब पे आई जाते हैं फिर बलाई लो का 하 फिर अम डालेंगे मैं झाल टीज opना नजसीरे कई ड़िए गयना법 के तो चैनल देखिए उनायि 10 गच्श मिन्ट विलल आपि जादा पकाती है क्या दोगा है 3 मिंट चैनल शेड़ाइख मजफ इंतां चैनल साही पनीर मसाला और थोड़ी सी कसुरी में थी उसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता जाता है गाईस और बिना प्याज और बिना लेसं के आपकी साही पनीर वन के रेडी हो जाएगी और टेस्ट में बिलकुल ये इतनी टेस्टी होगी जितना के लोग बोलते हैं ना के पनीर क Fest लिए ऩराबनिर के pieri hai갈तangen है पर रहुष कर दोंगेर कि जान यह हुषा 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 पर नायो ह tay एपका फिach स्टेटेस लिया में मुंदेक हुषाी पिरिया यहिदास बताम मुंदेक हुषा इसको वाल पता है किस की है और पुछ है मांधी में जल जैंगी उसमें चूरीया है में जहेंगी मोल जाएंगी कैसे तुम्हा तुम्हें ज्यांदा अच्ही लगे कि अपनी साडी को लो ना तो पूरी क्या कर रही है मैम कराती है कैसे कराती है और क्या कराती है खड़ा होगे बता पीछे होगे बता उदर स्टूल के बास ऐसे कराती है अच्छा और वो वाली पोएम कैसे सिखाती है मैंकी वाली मंकी वाला का कूट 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 कैसे की उदर जा मेरे पास कूट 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 मंकी गाए कार्णा गाएगा पुल कूल कूल मचली जाएगा मचली जाएगी रावी Ghi Advis जीवण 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 बाल नेगे बुसिका हो दूदो बाहर निकालों कै मैरे लाविण पाने में बाला होगे मकी जाएगी ने साराप ये बाई साराप साराप